तिजारा थाना शेट के पलडिया गाउं के समी बस के इंतिजार कर रहे बुजर्ग दमपती को कार सवार रेटार करणल ने टकर मार दी जिससे 55 वैश्य व्यक्ति हरियों बैरवा की जहां मौत हो गई वहीं पतनी कमला देवी को गंबीर आलत में नीजी अस्पताल में भरती कराए गया है गुर्गाउं के महमतपुर गाउं निवासी 55 वैश्य हरी बैरवा अपनी पतनी कमला के साथ किराय के मकान में रहकर तिजारा में मजदूरी करते हैं शुकरवाशाम दोनों पती पतनी मजदूरी कर अपने कमरे पर लोटने के लिए बस का इंतिजार कर दे थे तबी पलड़िया गाउं के समीप कार सवार एक करणल ने उन्हें ठकर मार दी जिससे दोनों गंभी रूप से घायल हो गए गंभी रहालत में हरी बैर्वा को लेकर अलवर रेफर किया गया जहां उपचार के दौरान उनकी मौत हो गई वहीं पतनी कमला को निजी हस्पताल में भरती कराया गया है जहां उनका इलाज जारी है सूचना पर मौके पर पहुची पुलिस ने कार को जब्त कर लिया है वहीं मेरा तक हरी बैर्वा का पोस्ट माटम करवा कर शव परीजनों को सुपर्ट कर दिया हरी नाम था इसका तहां करेने वाला है ये महमतपूर कुलगाउं करोली जिले करेने वाला था पलडिया स्टेंड पर ख़ड़ा था कार चाल लग था कोई बैलोन नौ अचानक कोई बाईक आने से उन्होंने लोंग साइड में खड़े हुए दो वेक्तियों पर गाड़ी चड़ा दी उससे उसके कमीर चोट आई उसके दोरान अरी किमत्तू होगी कि अम्मा का कमला कि अज़ेक दारी मज़ड़ी अपने वाँ करते थे और तिजारा में श्याध रहते थे पीस साल होगी घकर मारी उसके कुल पता लगा क्यों नहीं है? उसका गाड़ी भी मौके से ले लिए और वो ऑस्टिलन छोड़के उनको एडमिट कराके गाड़ी जो है ठाने वे हमने उनकी खड़ी की हुई है और आगे रिपोर्ट देंगे जिसकार रोज़ी है करनल है क्या नाम है नाम तो मेरे को याद नहीं है नाराण साइज ऐसे हैं यहां अस्पटाल में उप्चार के दोरान मौत हुई है क्या नाम आपका विरेन नर्शी एसाइज हानत जारा प्रेस